कि मैं ध्रमेंद कुन अबाड एकर आप लोगों को के केस्टन क्लासे में स्वागत है और इस चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक करना न भूलें और बेल आइकोन का बटन में दवा दें आज आपको पड़ते लेखें संक्या 6 लिखाएंगे और इसका संकेत लेपी भी इस वीडियो के साथ 28 है पहले 17 के स्पीड में लिखाएंगे फिर 80 के स्पीड में लिखाएंगे दो से किन रुख जाएए रेडी लास्ट रेडी अस्टार्ट उपाध्यस महोद है तब उन लोगों को कुछ आसा हुई कि हम लोग भी उसी तरह चल सकते हैं जिस तरह से पहले चल रहे थे लेकिन अभी हाल में जो चुनाव हुआ उससे देश के धनीकों के एमान में बड़ा संदेह पैदा हुआ कि इस चुनाव के बाद उनकी इस्थिती और ऐसी नहीं रहेगी जो अब तक चली आती रही है गरीबों और अमीरों कि बीच में अब तक जो बहुत बड़ा अंतर चला आ रहा था उसको अब तेजी से दूर करने का परियात्न किया जाएगा शिरिमान मैं आपका बहुत ही अभारी हूँ जो आपने सदन में चालू बर्स के बजट पर अपने विचार परकाट करने का अबसर दिया है मैं इस बजट का समर्थन करना चाहता हूँ शिरिमान मैं सबसे पहले अपने दल के नेता परधान मंतरी को इस बात के लिए बधाई देना चाहता हूँ कि उनके नेत्यत्य में देश में कांगर्स दल को असपास्ट बहुमत मिला और इसके फाल स्वरूप यहाँ पर केंद्र में एक ऐसी सरकार का गठन हुआ जो की देश में बास्ता में समाजबाद लाना चाहती है मैं बीत मंतरी जी को इस बात के लिए बधाई देना चाहता हूँ कि लोकसभा के मध्या बधी चुनाब में जनता द्वारा कांगर्स दल को जो आदेश दिया गया था उन्हें असमरन है और वह तन मंधन से उनका पालन करना चाहते हैं वह आदेश था देश में समाजिक और आर्थिक विशमता दूर करने का देश से गरीवी बेकारी और बेरोजगारी को हटाने का और देश के जो पिछड़े हुए हिस्से हैं उनका पूरा विकास करने का साथ ही साथ इस बात का भी आदेश था की देश के अंदर इस प्रकार की समाजिक और आर्थिक वियावास्था पैदा की जाए जिसके अंतरगात जनता सोशन से मुक्त हो सके शिरिमान यह ठीक है की देश में किर्शी के शेत्र में उतपादर में बिर्धी हुई है प्रन्तो इसके साथ ही साथ या भी द्रिश्टी में रखना चाहिए की लागत में भी पूरी बिर्धी हुई है इसके लिए अवस्यक है की सिचाई के साधन बढ़ाए जाएं और अधिक उन्नत बीजों का परियोग किया जाए आज किर्शकों को किर्शी के यंत्र मिलने में बहुत कठनाई हो रही है जैसे सोटे सोटे ट्रेक्टेरों का देश में बड़ा अभाव है उनके बनाने के लिए सिग्र नए कारखाने खोले जाएं जिससे किर्शकों को जल्द से जल्द ट्रेक्टेर मिल सकें देश तभी परगती करेगा हमारा ऐसा बिश्वास है दो सेकेंड रुख जाएए अब अश्री के स्पीड में लिखाएंगे रेडी लास्ट रेडी अस्ट रेडी अस्ट आट उपाध्यस्म होद है तब उन लोगों को कुछ आसा हुई की हम लोग भी उसी तरह चाल सकते हैं जिस तरह से पहले चल रहे थे लेकिन अभी हाल में जो चुनाब हुआ उससे देश की धनीकों के मान में बड़ा संदे पैदा हुआ की इस चुनाब के बाद उनकी स्थीती और भी आसा थे अबड़ा संदा। वैसी नहीं रहेगी जो अब तक चली आती रही है गरीबों और अमीरों के बीच में अब तक जो बहुत बड़ा अंतर चला आ रहा था, उसको अब तेजी से दूर करने का पर्यात्न किया जाएगा। सिरिमान मैं आपका बहुत ही अभारी हूँ जो आपने सदन में चालो वर्ष के बजट पर अपने विचार परकाट करने का अविसर दिया है। मैं इस बजट का समर्थन करना चाहता हूँ पैराचेंज। सिरिमान मैं सबसे पहले अपने दल के नेता पर्धान मंत्री को इस बात के लिए बधाई देना चाहता हूँ की। उनके नेतित्व में देश में कांगर्स दल को असपस्ट बहुमत मिला और इसके फल सरूप यहां पर केंद्र में एक ऐसी सरकार का गठन हुआ जो की देश में बास्ता में समाज बाद लाना चाहती है। मैं बेत मंत्री जी को इस बात के लिए बधाई देना चाहता हूँ की लोकसभा के मध्याबधी चुनाव में जनता द्वारा कांगर्स दल को जो आदेश दिया गया था उन्हें असमारन है। और उबाह तन मन धन से उसका पालन करना चाहते हैं। उबाह आदेश था देश में समाजिक और आर्थिक विशमता दूर करने का। देश से गरीबी बेकारी और विरोजगारी को हटाने का और देश के जो पिषड़े हुए हिस्से हैं। उनका पूरा विकास करने का साथ ही साथ। इस बात का भी आदेश था कि देश के अंदर इस प्रकार की समाजिक और आर्थिक विवस्था पैदा की जाए। जिसके अंतरगात जनता सोशन से मुक्त हो सके सिरीमान यह ठीक है की देश में किर्शी के सेत्र में उत्रपादन में बिर्धी हुई है। प्रन्तु इसके साथ ही साथ यह भी द्रिश्टी में रखना चाहिए की लागत में भी पूरी बिर्धी हुई है। इसके लिए आवश्यक है की सिचाई के साधन बढ़ाये जाएं और अधिक उन्नात बीजों का परियोग किया जाए। आज किर्शकों को किर्शी के यंत्र मिलने में बहुत कठनाई हो रही है। जैसे सोटे सोटे ट्रेक्टेरों का देश में बड़ा अभाब है। उनके बनाने के लिए सिघर नए कारखाने खोले जाएं। जिससे किर्शकों को जल्द से जल्द ट्रेक्टेर मिल सकें। देश तभी प्रगती करेगा हमारा ऐसा विश्वास है।